Hello everyone, in this video I am going to show you how to recharge prepaid energy meter. So this is our prepaid energy meter और यह हमारे घर के बाहर लगा होता है और इसके साथ जो यह छोटी सी डिवाई से इसको freedom बोलते हैं यह हमारे घर के अंदर होती है. तो इस meter की display में जो भी information होती है उस information को हम इस freedom unit की help से अपने घर में देख सकते हैं. और जो यह freedom unit है यह इस wire के थुरू इस meter के साथ connect होती है. तो चलिए अब देखते हैं कि इसमें recharge कैसे करना है. Recharge करने से पहले हम meter का valence चेक करेंगे ताकि हम बाद में verify कर सके कि जो हमने recharge किया हुआ जितने amount का उतना amount meter में add हुआ या नहीं. और valence चेक करने के लिए हम button number 1 को प्रेस करेंगे. जैसा कि आप देख सकते हैं कि अभी meter के अंदर जो valence हो माइनस में 151 रूपीज है. और अब meter को recharge करने के लिए हमें एक vent code की जुरत पड़ेगी जो की इस तरह से होता है. इसके अंदर amount कितना है और साथ में vent code भी दिया जाता है. अब हम इस code को meter में डालेंगे और meter में डालने के लिए सबसे पहले हमें star key को प्रेस करना पड़ेगा. और उसके बाद जो 20 digit का ये vent code है उसको यहाँ पर punch कर देंगे इस freedom unit की help से. और code punch करते हुए अगर आपसे कोई यहाँ पर mistake हो जाती है तो आप star key को प्रेस करके उसको correct कर सकते हैं. 20 digit डालने के बाद display पर आपको ये status दिखाएगा कि जो code आपने डाला है उसको इसने accept किया या reject किया है. तो इस case में अभी ये reject दिखाएगा क्योंकि ये जो code है मैं already meter के अंदर डाल चुका हूँ. लेकिन जब आप fresh code डालेंगे तो ये आपको यहाँ पर accept दिखाएगा. इसके बाद आप दुबारा key 1 को प्रेस करेंगे balance चेक करने के लिए. तो मेरा जो previous balance दाओ minus 151 था और अभी मैंने 1500 का रिचार्ज किया तो अभी इसमें जो amount आ रहा है 1348 आ रहा है. और अगर आपको इस vent code से little doubt है तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि इस code को आप mobile application से भी generate कर सकते हैं, utility की site पे जाके भी directly आप वहाँ से generate कर सकते हैं या utility के कुछ authorized bending station होते हैं, वहाँ पे भी इसको generate किया जाता है. बट depend करता है कि जो आपकी utility है उन्होंने आपको किस तरह की service provide की है. जैसा कि मैं गुडगाओं में रहता हूँ इमार पालम गार्डन में, तो यहाँ की utility ने इमार पालम गार्डन के management को access दिया हुआ है, ताकि ओ society के सभी घरों के meter के code generate कर सके. So this is all about prepared energy meter recharge. अगर आपको और भी query है इस meter से related कि हमारे area में जो unit है और कितने रुपे है, साथ में अगर आप यह देखना चाते है कि जो meter है यह कितना main supply पे चला और कितना DG पे चला है, या फिर आप यह देखना चाते है कि जो इसके अंदर balance बच्चा है, अब यह कितने दि नोड चलेगा, तो उसको आप comment section में पूछ सकते हैं, उसके लिए मैं अलग से video बनाने की कोशिश करूँगा, thank you so much